आखिर जैद दरबार से शादी के बाद अपने एक्स पीएफ कुशाल टंडन से क्यों मिली गौहर खान 25 दिसंबर 2020 को जैद और गौहर हमेशा हमेशा के लिए एक दूजे के हो गए दोनों की शादी और तमाम पार्टिस वीडियो अब सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रही है लेकिन इसी भी शादी के बाद गौहर का एक और वीडियो भी अप सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रहा है जिसमें गौहर अपने XBF कुशाल से मिलती दिखाई दे रही है लेकिन आखिर क्या है इस वीजियो के पीछे का रास तो आपको बता दे कि गौहर और कुशाल की ये मुलाकात महस एक इतिफाक था जिया अंदर असल गौहर खान ने शादी के बाद अपने काम पर भी फोकस करना शुरू कर दिया है जिसमें उनके पती जैद दरबार भी उनका पूरा साथ दे रहे हैं इसी वज़े से गौहर शादी के दो दिन बाद ही किसी शूट के लिए लखनव रवाना हो गई लेकिन उन्हें क्या पता था कि जिस फ्राइट से वो लखनव जा रही हैं उसमें कुशाल टंडन भी मौजूद है और इसे के साथ कैप्शन में लिखा एक हसीना थी अंड्रियल जिसमें दोनों काफी खुश भी नज़र आ रहे हैं आप भी देखे और सुनिए इस वीडियो को देखा आपने दोनों एक दूसरे को देखकर कितने सर्प्राइस थे लेकिन काफी खुश भी दोनों का बॉर्ण अब भी काफी स्ट्रॉंग दिखाई दे रहा है और कुशाल ने लगे हाथ गौहर को उनकी शादी की मुबारक बात भी दे दी आपको बता दे कि टीवी अक्टर कुशाल टंडन और गौहर खान की दोस्ती बिग बॉस सैवन के दौरान हुई थी और इसी शो के दोरान दोनों ने अपने प्यार का एलान किया था बिग बॉस में इन दोनों की दिलचस्ट कैमिस्ट्री देखने को मिली थी हाला कि big boss के बाद इन दोनों का रिश्ता ज्यादे दिनों तक टिक नहीं पाया और जल्दी दोनों का break-up हो गया था हाला कि break-up के बाद भी दोनों अच्छे दोस्त रहे और गौहर की शादी से पहले भी कुशाल ने उनकी शादी में जाने को लेकर काफी कुछ कहा था हाला कि वो गौहर और जैद की शादी का हिसा नहीं बन पाए थे लेकिन जिस तरह से फ्लाइट में इन दोनों की ये अचानक मुलाकात हुई उससे इन दोनों के साथ साथ फैंस भी काफी हैरान रहे गए थे